प्रदेश के शिक्षा मंत्री अपने बयानों को लेकर हमेशा विवादों में बने रहते हैं, या फिर कुछ यूँ कहें कि उनको विवादों में रहना पसंद है। जब से शिक्षा मंत्री का पद madandilawar ने संभाला है, तब से उनके ऐसे बयान जो राजस्थान की राजनीति में सरगर्मियाँ बढ़ाते हैं, उनको लेकर वो काफी एक्टिव नजर आते हैं। ऐसे बहुत सारे बयान हैं जिसको लेकर madandilawar का लगातार विरोध होता रहा है। विपक्ष ने भी उनको जमकर घेरा है, लेकिन इस बार उनका बयान विवादों की हदें पार कर रहा है। जी हां, आपको बता दें कि madandilawar ने कोटा में कोचिंग छात्रों के द्वारा बढ़ रही आत्महत्या की घटनाओं पर ऐसा बेतुका बयान दिया है, जिसके बाद अब शिक्षा मंत्री madandilawar पूरे प्रदेश में ट्रोल हो रहे हैं। सबसे पहले हम आपको वो बयान सुनाते हैं जिसमें शिक्षा मंत्री madandilawar क्या कुछ कह रहे हैं।
कोटा में स्टूडेंट ने सुसाइड कर लिया।
जितनी जनसंख्या हमारे प्रदेश में है उस अनुपात में घटनाएँ होती हैं।
आपने सुना कि शिक्षा मंत्री madandilawar से पूछा गया कि पिछले एक साल में कोटा में करीब 12 से ज्यादा छात्रों ने आत्महत्या कर ली है। तो madandilawar का ये कहना है कि प्रदेश की जो जनसंख्या है उसके अनुपात में ऐसी घटनाएँ होती रहती हैं। यानी उनका ये बयान किसी भी रूप में किसी, अ, जो मंत्री है या कोई अच्छे पद पर है, राजनेता है, उनके द्वारा दिए गए बयान को जस्टिफाई नहीं करता है। इस प्रकार का बयान देकर शिक्षा मंत्री madandilawar अब लगातार फंसते जा रहे हैं। सोशल मीडिया पर लगातार उनको ट्रोल किया जा रहा है। इसके साथ ही विपक्ष भी उनको जमकर घेर रहा है। ऐसे में शिक्षा मंत्री madandilawar, जिन्होंने आदिवासी समाज को लेकर बयान दिया था और वो बयान पूरे राजस्थान ही नहीं पूरे देश में सबसे बड़ा विवाद का विषय बना था, जिसके बाद madandilawar को विधानसभा में माफी मांगनी पड़ गई थी। ऐसे में अब युवा छात्रों की आत्महत्या के मामले को लेकर madandilawar ने जो बयान दिया है उसको लेकर भी अब उनकी भर्त्सना तेज हो चुकी है। इसके साथ ही अब madandilawar से एक बार फिर से माफी मांगने की मांग उठने लगी है। आप देखते रहिए TheNagari News। मैं हूँ ललित वर्मा।